नमस्कार। साथियों, आज की Mann Ki Baat में देश की उस महान शख्सियत, मैं उनकी भी बात करूँगा। हम सभी हिंदुस्तान वासियों के दिल में उनके प्रति बहुत सम्मान है, बहुत लगाव है। शायद ही हिंदुस्तान का कोई नागरिक होगा जो उनके प्रति आदर न रखता हो, सम्मान न करता हो। वो उम्र में हम सभी से बहुत बड़ी है और देश के अलगअलग पड़ावों, अलगअलग दौर की वो साक्षी हैं। हम उन्हें दीदी कहते हैं, लता दीदी। वो इस 28 सितंबर को 90 वर्ष की हो रही है। विदेश यात्रा पर निकलने से पहले मुझे दीदी से फोन पर बात करने का सौभाग्य मिला था। ये बातचीत वैसी ही थी जैसे बहुत दुलार में छोटा भाई अपनी बड़ी बहन से बात करता है। मैं इस तरह के व्यक्तिगत संवाद के बारे में कभी बताता नहीं, लेकिन आज चाहता हूँ कि आप भी लता दीदी की बातें सुनें, उस बातचीत को सुनें। सुनिए कि कैसे आयु के इस पड़ाव में भी लता दीदी देश से जुड़ी तमाम बातों के लिए उत्सुक है, तत्पर है और जीवन का संतोष भी भारत की प्रगति में है, बदलते हुए भारत में है, नई ऊंचाइयों को छू रहे भारत में है। लता दीदी प्रणाम, मैं नरेंद्र मोदी बोल रहा हूँ।
प्रणाम।
मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि इस बार आपके जन्मदिन पर मैं हवाई जहाज में ट्रैवलिंग कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा जाने से पहले ही आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, अग्रिम बधाई दे दूँ।
हाँ हाँ। अच्छा। हाँ हाँ।
आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे, आपका आशीर्वाद हम सभी पर बना रहे, बस यही प्रार्थना और आपको प्रणाम करने के लिए मैंने अमेरिका जाने से पहले ही आपको फोन कर दिया।
जी। <laughs> आपका फोन आएगा ये सुन के ही मैं बहुत ये हो गई थी। अब आप जाके कब वापस आएँगे?
मेरा आना होगा आना 28 लेट नाइट और 29 मॉर्निंग, और तब आपका जन्मदिन हो गया होगा।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
<laughs>
जन्मदिन तो क्या मनाएँगे और बस घर में ही सब लोग। तो आपका आपका मतलब आशीर्वाद मिले तो बहुत है।
दीदी देखिए, मुझे तो अरे आपके आशीर्वाद हम मांगते हैं, आप तो हमसे बड़े हैं।
उम्र से बड़ा तो बहुत कुछ लोग होते हैं, पर अपने काम से जो बड़ा होता है उसका आशीर्वाद मिलना बहुत बड़ी चीज होती है।
दीदी आप उम्र में भी बड़ी हैं और काम में भी बड़ी हैं, और आपने तो ये जो सिद्धि पाई है ये साधना और तपस्या करके पाई है।
हमेशा यही सोचती हूँ। <laughs> जी। जी, आ, मैं तो सोचती हूँ कि ये मेरे माता पिता का आशीर्वाद है और सुनने वालों का आशीर्वाद है। मैं कुछ नहीं हूँ। <laughs>
<laughs> यही आपकी नम्रता जो है, ये हम नई पीढ़ी के सबके लिए ये बहुत बड़ी शिक्षा है, बहुत बड़ा हमारे लिए इंस्पिरेशन है कि आपने जीवन में इतना सब कुछ क्लियर करने के बाद भी आपके माता पिता के संस्कार और उस नम्रता को हमेशा ही प्राथमिकता दी है।
जी। जी। जी।
और मुझे तो खुशी है कि जब आप गर्व से कहती हो कि आपकी माँ गुजराती थी और मैं जब भी आपके पास आया, आपने मुझे हमेशा कुछ न कुछ गुजराती खिलाया।
जी। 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 जी।
<laughs>
आप क्या है आपको खुद पता नहीं है। मैं जानती हूँ कि आपके आने से भारत का चित्र बदल रहा है और वो वही मुझे बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है।
बस दीदी, आपके आशीर्वाद बने रहे, पूरे देश पर आपके आशीर्वाद बने रहे और हम जैसे लोग कुछ न कुछ अच्छा करते रहे। मुझे आपने हमेशा प्रेरणा दी है, आपकी चिट्ठी भी मुझे मिलती रहती है और आपकी कुछ न कुछ भेंट सौगात भी मुझे मिलती रहती है।
जी
तो एक अपनापन जो एक पारिवारिक नाता है, उसका एक विशेष आनंद मुझे होता है।
जी। नहीं, मैं आपको बहुत तकलीफ़ नहीं देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं देख रही हूँ, जानती हूँ कि आप कितने बिज़ी होते हैं और आपको कितना काम होता है क्या क्या सोचना पड़ता है। जब आप जाके अपनी माताजी को पाँव छू के आए, देखा तो मैंने भी किसी को भेजा था उनके पास और उनका आशीर्वाद लिया।
हाँ, मेरी माँ को याद था और वो मुझे बता रही थी।
जी जी।
हाँ,
और टेलीफोन पे उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा।
हमारी माँ बहुत प्रसन्न थी आपके इस प्यार के कारण।
जी जी जी
और मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आप हमेशा मेरी चिंता करती हैं। और फिर एक बार मैं आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ।
जी जी
इस बार मुंबई आया तो मन करता था कि रूबरू आ जाऊं, लेकिन समय की इतनी व्यस्तता थी कि मैं आ नहीं पाया।
जी जी, ज़रूर। जी
लेकिन मैं बहुत ही जल्द आऊंगा और घर आकर के कुछ गुजराती चीजें आपके हाथ से खाऊंगा।
जी जी, ज़रूर ज़रूर ज़रूर। ये तो मेरा सौभाग्य होगा।
जी, प्रणाम दीदी, बहुत शुभकामनाएं आपको।
प्रणाम, बहुत प्रणाम, बहुत बहुत प्रणाम।